और अब बात करेंगे बीजेपी-भासपा गठबंधन में दरार कम होने का नाम नहीं ले रही है। एक तरफ ओम प्काश राजभर लगातार सीएम और सरकार पर सवाल उठा रहे हैं, तो बीजेपी भी अब भासपा को बर्दाश्त करने के मूड में नहीं दिख रही है। वाराणसी में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र नाथ पांडेय ने अजगरा से भासपा विधायक कैलाश नाथ सोनकर को चोर और ठग बता डाला। आपको बता दें कि मंगलवार को पीएम modi के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में डिप्टी सीएम दिनेश डॉक्टर दिनेश शर्मा राजकीय डिग्री कॉलेज में वाणिज्य संकाय का उद्घाटन करने गए थे, लेकिन उद्घाटन के शिलापट पर स्थानीय विधायक कैलाश नाथ सोनकर का नाम नहीं था और इसी मामले को लेकर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र नाथ पांडेय ने सफाई मांगी थी। इस पर उन्होंने अजगरा विधायक पर चुटकी लेते हुए कहा कि वो चोर और ठग निकल गए, इसलिए उनका नाम शिलापट्टों पर नहीं लिखा गया। उन्होंने बताया कि विधायक पर गरीबों को ठगने का आरोप है, मामला संज्ञान में है और इसकी उच्च स्तरीय जांच कराई जाएगी। महेंद्र नाथ पांडेय ने कहा है कि सरकार गरीबों को ठगना बर्दाश्त नहीं करेगी।
जानकारी मिली है कि गरीबों को लोन दिलाने के नाम पर उस विधायक ने लोगों को ठगा है। जिलाधिकारी को गरीब जनता ने ज्ञापन दिया है, उसकी उच्च स्तरीय जांच होगी। योगी सरकार में किसी गरीब को ठगना योगी सरकार बर्दाश्त नहीं करेगी, चाहे वो विधायक हो या सामान्य आदमी।
तो आपको बता दें कि बीजेपी और भासपा गठबंधन में दरार कम होने का नाम नहीं ले रही है। जहां एक तरफ ओम प्काश राजभर लगातार सीएम और सरकार पर सवाल उठा रहे हैं, तो वहीं बीजेपी भी अब भासपा को बर्दाश्त करने के मूड में नहीं दिख रही है। आपको बता दें कि वाराणसी में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र नाथ पांडेय ने अजगरा से भासपा विधायक कैलाश नाथ सोनकर को चोर और ठग बता डाला। आपको बता दें कि मंगलवार को पीएम modi के संसदीय क्षेत्र यानी कि वाराणसी में डिप्टी सीएम डॉक्टर दिनेश शर्मा राजकीय डिग्री कॉलेज में वाणिज्य संकाय का उद्घाटन करने गए थे। और इस खबर पे हमारे संवाददाता मदन मोहन हमारे साथ जुड़ गए हैं। मदन, जहां एक तरफ हम बात करें कि ओम प्काश राजभर अपने विवादित बयानों के वजह से सुर्खियों में रहते हैं, वहीं दूसरी तरफ एक ये भी बयान आ रहा है कि महेंद्र नाथ पांडेय ने भासपा विधायक को ये बताया है कि वो चोर और ठग का आरोप लगाया उन्होंने।
ये सही है कि आपके जो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र नाथ पांडेय द्वारा कल वाराणसी के कैलाश नाथ सोनकर जो कि उनके सहयोगी विधायक हैं, उनको चोर की संज्ञा देकर के जो है ना उन्होंने संज्ञा दी है।
हम्म। हम्म।
मामला ये था कि विधायक कैलाश नाथ सोनकर पर खादी ग्रामोद्योग के नाम पर सब्सिडी दिलवाने के नाम पर बुनकरों से लगभग 600 करोड़ रुपए ठगने का आरोप लगाया गया है।
हम्म।
इसी के उसमें जो है उन्होंने ठग और चोर शब्दों का इस्तेमाल किया महेंद्र नाथ पांडे।
जी। और मदन, आपसे ये भी हम जानेंगे कि जिस तरह से अपना विवादित बयान दे रहे हैं कि वो एक ठग है, वो एक चोर है कैलाश नाथ, तो क्या उन पे कोई अपनी तरफ से कोई कार्रवाई की जा रही है अब इनकी तरफ से?
उन्होंने कहा है कि ये मामला जो है इस पे जो है ना जांच इसमें करवाए जा, जांच की जाएगी और इस पे जो अगर अगर वो दोषी पाए गए तो उन पे कार्रवाई भी की जाएगी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी बातचीत के लिए।